हालो मैं दितिका नरव हूँ और मुझे आज आपको सिखाना है कि क्रेप पेपर से ग्लास कैसे बनाने हैं हम आज बनाएंगे रोस फ्लावर यह हमारे पास पिंग कलर का क्रेप पेपर और यह है क्रीम कलर का क्रेप पेपर ग्रीन कलरना क्रेप पेपर स्टेंग बनाने के लिए यह बोतल को टेकोरेट करने के लिए हम एक ग्लास की बोतल ली है इसको टेकोरेट करना हमें अगले वीडियो में से खाऊंगी आपको यह रिबन है और यह फेडिकॉल और यह सिजल्स तो सबसे मैंने यह क्रेप पेपर ज यांज से सीधा सीधा कट करेंगे इसको अच्छा अब इसको हाफ में हम इसको टर्न कर लेंगे फिर से टर्न कर लेंगे यह और यह भी फ्लांस होते हैं बहुत ही सुदर बनते हैं फिर से टर्न कर लेंगे इसको हाँ अच्छा आगो इसको हाँ काटेंगे we need to turn them into squares फिर squares को आगे फिर काटेंगे अच्छा अब इसको ऐसा में मिल गए अब इसको ऐसे टर्न करके हम इसको यू शेप में ऐसे काटेंगे आपने देखा इसकी शेप कैसे निकल के आए जैसे पेटल्स की होती है पेटल्स की शेप जैसी अब एक पेटल लेंगे इन सम्में से और उसमें ये सारा फिल कर देंगे ताकि वो सेंटर ऑफ दर रोस बन जाए और ये बहुत ही सुन्दर लगता है we'll take this फिर कॉल लेंगे और इसको फिल कर देंगे इसको ऐसे इसके अंदर भरेंगे और इसको क्लोस कर देंगे ये हो गया हमारा नेक्टर नेक्टर हो गया हमारे रोस बन का अब हम इसको ड्राय होने के लिए छोड़ देंगे और हम एक broomstick लेंगे यह broomstick मुझे ज़्यादा मजबूत लग रही है अच्छा इसको अब हम लेंगे इसको इसके साथ चिपका देंगे और एक-एक करके petals जो है उसके उपर लगाते जाएंगे तो यह हमारी broomstick है इसके उपर हम ऐसे febicol लगाएंगे इसको चिपका देंगे अंदर चिला जाएगा और यह बहुत अच्छी तरह से निकल करके आएगा अच्छा अब हम एक-एक करके यहाँ flowers के petal लगाते जाएंगे एक यहाँ लगाएंगे तो इसी febicol थोड़ा सा यहाँ लगाएंगे यह अब देख रहे हैं अभी हम बहुत सारे petals लगाएंगे यह जो हमारे सामरी यहाँ पड़े हैं सारे लगा लेंगे सारे के सारे petals जो हैं यह बिल्कुल real rose लगेगा थोड़ी देर में देख रहे हैं आप यह कित अच्छा सुंदर डिकल करके आ रहे हैं अब देख रहे हैं वह भी यह जो हमें वज़ देख रही गारा रही हैं झाल झाल अच्छा प्यक्णा हम अपत्पितों देख आपूप्णा हम पर शुब कर रहाँ यह झाल और भी हम एकाद और रह गया है पेटल वो पूरे लगाएंगे ताकि वो बहुत ही सुन्दर निकल करके आए जो हमारा पिंग कलर का रोस है वो अब दिखने के लिए विलकुल रेडी है अभी हम इसके नीचे स्टेंट बनाएंगे ग्रीन कलर का जो है एक यह है रोस अब हम इसके नीचे बनाएंगे स्टेंट यह हर कलर में बनते हैं रोस आप इसको क्रीम कलर में भी बना सकते हैं जो दिया है मैंने यहां पेपर आप इसको ब्लू में भी बना सकते हैं परपल में भी हर तरह के रोस बनते हैं बहुत ही सुन्दर बनते हैं अब हम यहाँ पे इसको चिपकाएंगे कैसे चिपकाएंगे इसको ऐसे रोल रोल करके पूरे रोस की यह स्टेम बना लेंगे यह हैंडी क्राफ्ट बहुत ही सुन्दर लगता है अब भी इसके ओपर थो देर बाद लीफ लगा लेंगे हम के यह हमारा बन गया रोस अच्छा इस तरह से हम और भी क्रीम कलर के बना सकते हर कलर के बना सकते हैं आप चाहते हैं तो इसके ओपर लीफ भी अटैच कर सकते हैं बहुत ही नाच्यूरल लगेगा यह यह लीफ के रहे हम इसको लेंगे इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे अच्छा फिर जैसे की रोस के फ्लावर्स आपने देखे होंगे गार्डन में उसी तरह से हम इसका इसके पत्ते काट लेंगे यह देखिए यह रोस का एक लीफ कट गया अब हम इसको ऐसे चिपका देंगे कैसे चिपकाएंगे दुबारा फैवे कॉल लेंगे इस पर कुछ जानने वाली बात है बस और हर एक से होता है ता सुन्दर यह रोस का फ्लावर निकल करके आता है और हम इसमें यह से लगा सकते है इसको कांच की बोतल में ऐसे डाल लीजे आप इसको डेकुरेट कर सकते हैं जैसे यह रिबन है रिबन को आप इसको ऐसे कर सकते हैं रिबन को काटके इसकी अराउंट आप ऐसे बो बना सकते हैं बहुत ही सुन्दर लगेगा यह आपको अगले वीडियो में बताऊंगी मैं जिसको भी नेरा वीडियो परसंद आया इसको प्लीज शेयर करें सब्सक्राइब करें और साइड में बेल नोटिफिकेशन है उसको प्लीज दबाईए ताकि मैं रेगलर एंपेट्स आपको दे सकूँ कि मैं आज कल क्या बच्चों को जो है सिखा रही हो अएक्वी अवाद सक्रेंट रहे हो जो है आज कि मैं बच्चों हो जो है।